जो आप गलत कर रहे हैं वो दूसरों के साथ आपने करना स्टार्ट कर दिया। This is this is your habit now, ठीक है। और मैं हमेशा कहता हूं कि सोच के ही काम करिए, ठीक है। जो व्यक्ति आपके लिए दिन रात बराबर कर रहा है उसकी कदर रख लीजिए एटलीस्ट, ठीक है। और उसको कदर के लिए ये नहीं कि सर हम कुछ बोल नहीं सकते, आप बोल सकते हैं, बोलने का तरीका सुधारिए और जो सर कह रहे हैं प्लीज उसको करने की कोशिश करिए, आप होमवर्क करिए, ठीक है। प्रॉब्लम मैं आप सभी लोगों को बोलना चाहूंगा क्योंकि कुछ बच्चे यहां पर भी कुछ उल्टा फुल्टा बोल रहे थे, मैं पूरी क्लास में हंसी मजाक कर रहा था क्योंकि ठीक है ज्यादा बच्चों का नुकसान नहीं होना चाहिए, लेकिन यार हम भी इंसान हैं, आप सभी लोगों को मैं बोलूंगा, ठीक है। Ashish sir and Sachin sir both are perfect, perfect, ठीक है। अब बात वही है, ठीक है, सेंसिबल बंदा आप बन के पढ़ाई करें, ठीक है, सेंसिबल बंदा बन के आप पढ़ाई करें, आपका उसी में ही बेनिफिट है, राइट। मैं सब कुछ देख रहा हूं, सब कुछ देख रहा हूं, और जो बच्चे ये सब काम कर रहे हैं बेटा आपका कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, ठीक है। हार्ड वर्ड है लेकिन रियल वर्ड्स है, दिल से है, ठीक है, दिल से। सच बात यह है कि आपकी कामचोरी, आपके पेशेंस ना होने की जो दिक्कत है, ठीक है, वो आपने अपने लिए प्रॉब्लम बना दी है बहुत बड़ी, ठीक है। अब उस प्रॉब्लम का जब सोल्यूशन की बात आती है तो वो आप आप अपने अंदर झांकना ही नहीं चाहते, ठीक है। It's very easy to put a blame on someone कि यही दिक्कत है, लेकिन जब अपने अंदर पे काम करने की बात आती है ना तो आप करना ही नहीं चाहते, ठीक है। Every person who is teaching here और there on any platform deserves respect, ठीक है। हम लोग काम कर रहे हैं, हम लोग को सैलरी मिलती है, मैं हमेशा से कहता हूं ये कोई छुपी हुई बात नहीं है, ठीक है, बट we deserve respect क्योंकि हम लोग एजुकेशन का काम कर रहे हैं, आपको सिखा रहे हैं, आपकी लाइफ बनाने की बात कर रहे हैं, ठीक है। मेरे पास एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है जो मैं जाने से पहले बोलना चाहूंगा। अगर आप लोगों ने महाभारत देखी हो, ठीक है, जब गुरु द्रोण फर्स्ट टाइम पांडवों और कौरवों से मिले थे तो एक वेल में उन्होंने तीर, वो लकड़ी का चीज फेंक करके बॉल को छेद दिया था। ध्यान से सुनना मेरे वर्ड्स को, कईयों को शायद दर्द होगा उस चीज पे, ठीक है। सारे पांडवों और कौरवों ने मतलब हैरानी तो जताई, लेकिन एक व्यक्ति था जिसने खुशी जताई, और वो था अर्जुन। अर्जुन ही वो व्यक्ति था जब गुरु द्रोण ने बोला कि जाओ धृतराष्ट्र के पास और दिखाओ कौन आया है, तो अर्जुन ही वो व्यक्ति था जो उसको लेके गया था एक्साइटमेंट में, ठीक है, कि हमें इनसे शिक्षा पानी है।
आपको कभी सोचना पड़े तो ये चीज जरूर सोचिएगा कि गुरु द्रोण ने अपने पुत्र कौरवों और पांडवों को सबको सामान्य रूप से ज्ञान दिया था, ठीक है, लेकिन कुछ ही कौरव नहीं ले पाए, ग्रहण ग्रहण नहीं कर पाए उस इंफॉर्मेशन को। रीजन पता है क्यों? क्योंकि जब तक आपके अंदर एज अ स्टूडेंट एक एक्सेप्टेंस ना हो कि वो गुरु हैं, दूसरी बात, और एक्सेप्टेंस ना हो कि वो इंफॉर्मेशन आपको चाहिए, आपको उस पर मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है, तब तक आप उसको ग्रहण ही नहीं करते। आपको अपना समर्पित, ये कहते हैं ना, समर्पित करना पड़ेगा अपने टीचर को उस ड्यूरेशन में। अर्जुन ने वो किया, ठीक है, शुरू से किया। तो आपको मैं वही समझाना चाह रहा हूं, आपके यहां पर दुनिया में बहुत सारे गुरु होंगे। अर्जुन के सिर्फ ध्यान से समझना, एक इंफॉर्मेशन देने के लिए गुरु द्रोण थे, उन्हीं से लड़ना भी पड़ गया धर्म के लिए, और उसमें उनका साथ दिया श्री कृष्ण ने। तो श्री कृष्ण भी उस नॉलेज को कैसे यूज करवाना है जो गुरु द्रोण ने ही दी थी, वो उन्होंने आखिरी मोमेंट तक मदद करी। तो अर्जुन के लिए तो गुरु तो दो हो गए, क्या रिस्पेक्ट कम हुई कहीं? क्या रिस्पेक्ट कम हुई कहीं? वही मैं कह रहा हूं, मैं आप सभी लोगों को मैं आप सभी लोगों को बेसिक रूप में एक चीज समझाना चाहता हूं, ठीक है, कि जब तक आप शांत स्वभाव से पढ़ाई नहीं करेंगे आपको कोई नहीं पढ़ा सकता, ठीक है। आज पूरी क्लास में स्पैमिंग थी, मैं बहुत देर से अवॉइड कर रहा था, लेकिन मुझे ये बोलना बहुत जरूरी है क्योंकि आज आप में से कुछ बच्चे अगर इस प्रकार के कमेंट्स कर सकते हैं किसी के लिए भी, तो कल आप मेरे लिए भी कर सकते हैं। और मुझे आज के मोमेंट पे ही आपको समझाना पड़ेगा, बेटा आप बच्चे हो, ठीक है, नादानी में कर रहे हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन समझ जाइए ये आपके लिए रास्ता नहीं है। क्लियर? राइट? बिल्कुल दिल से बोल रहा हूं ये बात, मैं कभी भी इस सब चीजों में नहीं बोलता हूं, लेकिन मुझे आप लोगों के एटीट्यूड से प्रॉब्लम होने लग गई है, आप लोगों के एटीट्यूड से प्रॉब्लम है, ठीक है। प्लीज आप अपने एटीट्यूड को संभालिए। हम कल की क्लास में मिलेंगे, ठीक है, उसी जोश के साथ, उसी मेहनत के साथ, ठीक है, जो हमारा कार्य है, राइट। और अगर मैंने, वैसे मैं कुछ नहीं करना चाहता, ठीक है, बट मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करूंगा, जो सेंसिबल बच्चे हैं वो मेरे को पता है वो ज्यादा मात्रा में है, वो बस बोलते नहीं है, ठीक है। मैं आप सभी लोगों से बोलूंगा, जो आप नेगेटिविटी अपनी लाइफ में देख रहे हैं ना, वो आपके कार्यों की वजह से है, आपकी सोच की वजह से है। अगर आप उस नेगेटिव एनवायरनमेंट से निकलना चाहते हैं तो आपको अपनी सोच सुधारनी पड़ेगी, और उसका हर क्षण आपको मौका दिया जाता है भगवान से।
आप उसका यूटिलाइज सही रूप में नहीं करते हैं। तो please be respectful to each and every teacher. You don't have that calibre, you don't have that patience, ठीक है, कि आप उस चीज पे कमेंट करें। प्लीज आपको जहां से पढ़ना है वहां से पढ़िए, ये आपके हमेशा से फ्रीडम रही है। किसी ने रोक के, किसी ने आपकी सर पकड़ के किसी किताब पे नहीं लगाया है। But we deserve respect, each and every one, each and every teacher on each and every platform deserve respect. और ऑनलाइन वर्ल्ड में दिक्कत यह है कि जो आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच लगती है ना, वो किसी के लिए अब्यूज बन जाती है, आपको पता भी नहीं चलता है, आप इतने छोटे हैं, ठीक है। तो please be responsible for it, clear?